जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। बार बार यह सुनने को मिलता है कि पितृ अशुद्ध हो गए हैं, परेशानी आई घर में कहीं दिखाने के लिए गए किसी विशिष्ट व्यक्ति के पास जिनको तंत्र इत्यादि की जानकारी हो, उन्होंने देख कर के पूजा पूछा लेकर के यह बताया कि आपके पितृ अशुद्ध हैं, जिसके कारण आपको इस प्रकार की परेशानी आ रही है। तो आखिर में यह अशुद्धता क्या होती है, पितृ किस प्रकार से भला अशुद्ध हो सकते हैं जबकि उनका शरीर जो है वो पंचमहाभूतों से नहीं बना हुआ है। तो इस विषय को आज हम समझेंगे। इससे पहले कि आप आज के विषय को आरंभ करें, आप सभी से निवेदन है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपको कोई प्रश्न हो तो आप अवश्य कमेंट करें। सर्वप्रथम इस बात को समझिए कि पितृ जो हैं उनका स्थान किस जगह पे है और किस प्रकार से किन किन से कौन कौन से वह प्रकार हैं जिससे कि उनको अशुद्धि प्राप्त होती है। सबसे पहला चीज़ होता है कि कभी भी पितृ जो हैं उनका प्रमुख स्थान घर के प्रवेश द्वार के पास ही होता है। कुल देवता यानी कि कुल की जो शक्ति होती है, भगवती कुल देवी जो होती हैं, कुल भैरव जो होते हैं, उनके ही पास में, उनके ही साथ जो है कुल के जो पितृ हैं उनका भी स्थान होता है। यानी प्रवेश द्वार पर सर्वप्रथम जो है उनका ही अधिकार होता है। और बहुत बार यह भी होता है कि कुल में कोई बहुत अच्छे और विशिष्ट साधक हो तो उनको भी भगवती की कृपा से मृत्यु के पश्चात कुल भैरव का ही स्थान उन्हें भी प्राप्त हो जाता है। यह विशेष करके वैसे लोग जो तंत्र इत्यादि सिद्धि के कारण महाविद्या की कृपा से इस प्रकार के दिव्य नेत्र को प्राप्त कर लेते हैं, तब उन्हें जो है इस प्रकार की जानकारी होती है और वो इस इन विषयों को सही प्रकार से देख लेते हैं। तो जब भी पितृ अशुद्ध होंगे वो किस प्रकार से होंगे, इस विषय को समझिए। उनका शरीर जो है सबसे पहले वायवीय शरीर है और घर परिवार में जो कुछ भी मांगलिक कार्य होता है उसके ऊपर पितरों का पूर्ण अधिकार होता है। उनके ही कृपा और आशीर्वाद से मांगलिक कार्य होते हैं। पितृ अशुद्ध तब होंगे सबसे पहले इसमें अगर कोई व्यक्ति आपसे ईर्ष्यावश किसी कारणवश आपके साथ किसी प्रकार का धोखा करना चाहता है तो वह घर में किसी प्रकार की अशुद्ध और क्षुद्र शक्तियों का प्रवेश कराने में सक्षम हो जाए, सफल हो जाए। उसके लिए सर्वप्रथम उसे चौखट का बंधन करना पड़ेगा, यानी कि आपके प्रवेश द्वार को कीलित या अशुद्ध करना पड़ेगा। और प्रवेश द्वार अशुद्ध होने से निन्यानवे प्रतिशत जो है ऐसे ही पितृ जो है अशुद्ध हो जाते हैं। अशुद्ध होने का तात्पर्य यहाँ पर यह होता है, जैसे मान लीजिए कि सनातन संस्कृति में हमारी भगवती गौ माता जो है उन्हें साक्षात देवी का स्वरूप माना गया है। उनसे संबंधित किसी भी प्रकार के निषिद्ध पदार्थ, चाहे उनका मांस हो, उनके शरीर का कोई अवयव हो जो मृत्यु के पश्चात प्राप्त किया गया हो, उसे किसी भी शमशानी विद्या इत्यादि के द्वारा अगर चौखट के ऊपर फेंक दिया जाए मंत्र से या आ, किसी ऐसे प्रकार के तंत्र इत्यादि के माध्यम से चौखट से स्पर्श भी करवा दिया जाए, तो उससे सबसे पहले जो कुल के पितृ होते हैं वो अशुद्ध हो जाएंगे। यानी कि वो अब कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य में आपका साथ देने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। और जो लोग नीच प्रकृति के होते हैं, ईर्ष्या के कारण इतने अधिक गिर गए हैं कि उनको इन प्रकार के कार्यों को करने में जरा भी डर भय नहीं लगता है, जरा भी उनके अंदर मानवता, अपने धर्म के प्रति जरा भी संवेदनशील नहीं होते हैं, वो लोग इस प्रकार के निषिद्ध कार्य करते हैं। और ऐसे ही जानकार और भगतवाल के लोग भी होते हैं जो इस प्रकार के कृत्य को करने में उनका सहयोग करते हैं।
तो जब इस प्रकार की चीज़ को ला करके वहाँ करेंगे तो सर्वप्रथम इससे पितृ शुद्ध। अब आप तो है अपना पूजन पाठ कर रहे हैं, लेकिन एकाएक आपके घर में बहुत उत्पात मचना शुरू हो जाएगा। विशेष करके इस प्रकार के कार्य कब किए जाते हैं आपके शत्रु शत्रुओं के द्वारा? यह तब होता है जब आप उन्नति की ओर अग्रसर हो रहे होते हैं, आपके घर में विवाह इत्यादि की आ, आ, कोई आ, पर्व पड़ा होता है, विवाह इत्यादि होने वाली होती है। विशेष करके शादी विवाह के समय में इन लोग जो है इस प्रकार के कृत्य को जरूर करते हैं। दूसरा कारण किस प्रकार से होगा, आपके घर परिवार का ही कोई व्यक्ति, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, जब किसी ऐसे कुल में जाके विवाह कर लेते हैं जो आपके कुल परंपरा के पूरे विपरीत हो। लड़की अगर चली जाती है आपकी कुल परंपरा में, अगर विधि विधानों को छोड़ करके वो जा रही हैं, तो वो फिर दोबारा जब इस घर में आएंगी और यहाँ आकर के अगर चाहेंगी रहना, आप उन्हें क्षमादान करते हैं, उनको घर में लाते हैं, तो दिक्कत होगी। जैसे इसमें स्पष्ट रूप से बोलेंगे कि अगर कोई लड़की है जो सनातन संस्कृति से संबंधित है, घर परिवार में पूजन पाठ होता है, वैष्णव पद्धति से, दक्षिणाचार पद्धति से, विधि विधान से होता है पूजन पाठ, वो लड़की अगर किसी मुस्लिम लड़की के साथ में चली गई और बाद में आप किसी भी कारणवश उसके ऊपर तरस खाकर, मोह खा करके अगर आप घर में प्रवेश कराते हैं, तो आप मान करके चलिए कि पंचानवे प्रतिशत या पंचानवे प्रतिशत भी कम होगा बोलना, यहाँ पे पूरा का पूरा यह चांस रहेगा कि आपके पितृ जो है कहीं ना कहीं कुपित होंगे अशुद्धता के कारण। क्योंकि आप सभी को पता है कि अगर स्त्री घर के द्वार को लांघ करके गई हैं, विवाह इत्यादि कर ली हैं, तो उनके साथ जो कृत्य होता है, जिस प्रकार की अमानवीयता होती है, हमारे धर्म और संस्कृति के खिलाफ जो वहाँ कार्य किए जाते हैं, उसके कारण उनका चरित्र, उनका शरीर पूरे तरीके से अशुद्ध हो गया रहता है। ऐसे आभा मंडल के साथ जब वो आपके दहलीज को लांघेंगी, आपके चौखट को लांघ के घर पर प्रवेश करेंगी, तो अशुद्धता आएगी और उसका पूरा प्रभाव आपके जो घर परिवार के जो बच्चे हैं, जो वंशज हैं, उनके ऊपर पड़ेगा। तो कभी भी जो लोग घर छोड़ के चले जाए, इस प्रकार के कृत्य को करके घर में प्रवेश करने नहीं देना है, उनके ऊपर तरस नहीं खाना है। वो अपना गलती की, उन्हें छोड़ दीजिए। अगर आपको मन में मानवता आ रहा है, उनके ऊपर दया भावना है, आप उनसे बाहर मिलिए। अगर वो वापस आना भी चाहती हैं, अगर वो चाहती हैं कि हाँ हम इस प्रकार की गलती को, अपराध तो हो गया, अब हम वापस आना चाहते हैं, तो घर ना ला ले जा करके, घर ना ला करके इनको सबसे पहले तीर्थ स्थानों में ले जाइए। वहाँ पे विधि विधान से इनका शुद्धिकरण इत्यादि हो। कहा जाता है कि गंगा जी के बालों को सात दिन तक खिलाया जाता है। गंगा जी के मिट्टी में औषधीय गुण होता है, इसलिए तो हरिद्वार इत्यादि क्षेत्र में जहाँ गंगा जी शुद्ध हैं, रुद्रप्रयाग इत्यादि क्षेत्र में, वहाँ ले जाकर के आज के समय में वैसे ब्राह्मणों से चिंतन विषय इत्यादि करके, और बिल्कुल साथ देंगे लोग, उसमें विधि विधान जो होता है सब कुछ करवा करके, वहाँ प्रायश्चित विधान करवा करके कम से कम सवा महीने तक उनको वहाँ विधि विधान से पूजन पाठ करवाइए, अगर संभव हो तो तब जाकर उनको घर में लाइए, तो इससे कोई दोष आपको नहीं लगेगा।
तीसरा कारण किस प्रकार से होता है, अगर आप ही के घर का कोई लड़का हो, यानी वंशज है इस घर का, और वो किसी भी ऐसे, जरूरी नहीं है कि किसी मुस्लिम लड़की से ही, लेकिन किसी ऐसे स्त्री से, ऐसी किसी लड़की से विवाह कर लिया, ऐसी किसी युवती से विवाह कर लिया जो कि पूरा का पूरा आपके कुल परंपरा के विपरीत चलने वाली हैं। आपके घर में मांस भक्षण इत्यादि नहीं होता है, वो बिना मांस का जी ही नहीं सकती हैं। आपके घर में पितरों का स्थान है या अपने स्थान कभी आपके पितरों पूर्वजों के द्वारा दिया गया है, आपके घर में कोई देवी देवता इस प्रकार से पूजित हैं जहाँ भी किसी भी प्रकार के मांस इत्यादि का निषेध है, और ऐसी स्थिति में आपके घर में वो आ गई, विवाह करके आ जाती हैं, और चाहे आप ही ने ऐसी किसी लड़की से विवाह करा दिया, अपने बच्चे का विवाह करा दिया, अब वो आपकी कुल परंपरा को मानने को ही तैयार नहीं है। घर में झाड़ू पोछा नहीं लगाएंगी, पूजन पाठ समय से नहीं करेंगी, या पूजा पाठ करेंगे ही नहीं, करेंगे ही तो शुद्धता अशुद्धता शौच अशौच का ध्यान नहीं रखेंगी, बहुत अधिक मॉडर्न है, ये भी चीज़ देखने को मिलता है। आजकल आधुनिक विचारों वाली हैं, रजस्वला इत्यादि होंगी तो भी नहीं मानेंगे, उसी अवस्था में वह पितरों के पूर्वजों का स्थानों को छू देंगे, स्पर्श कर लेंगे, देव प्रतिमाओं को या देवस्थानों में चली जाएंगी। तो इससे भी जो है पितृ काफ़ी अधिक रुष्ट होते हैं, क्योंकि इससे उनको कष्ट होता है, इससे उनको अशुद्धि होती है, और जब अशुद्ध होंगे तो वो फिर आपको कहीं ना कहीं कष्ट पहुंचाएंगे। तो ये प्रमुख रूप से वो प्रकार हैं जिससे कि यह होता बोला जाता है कि पितृ अशुद्ध हो जाते हैं। और एक और विशेष कारण होता है जो कि अनजाने में होता है, वो यह होता है कि घर का कोई भी सदस्य बिना अनजाने में, उसको जानकारी भी नहीं प्राप्त हुई, वो कहीं गया यात्रा इत्यादि में और किसी ऐसे निषिद्ध वस्तु को स्पर्श कर दिया, या किसी के द्वारा किसी और व्यक्ति ने बिना इसकी जानकारी के कोई ऐसी चीज़ों के द्वारा इनके शरीर को स्पर्श करवा दिया, या जानबूझ करके कोई स्पर्श करवा दिया जिसमें निषिद्ध पदार्थ हो, या आप तीर्थ क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ बहुत बार लोग अपना उतारा करके चले जाते हैं गलत प्रकार के, वो सब अगर आपने लांघ दिया और ऐसी अवस्था में आप घर में प्रवेश कर जाते हैं तो अनजाने में ही जो है पितरों को अशुद्धता की प्राप्ति हो जाती है, जिसके कारण आपके शरीर में विशेष करके कष्ट होता है। उसके सबसे बड़ा लक्षण होता है कि जब भी इस प्रकार का कोई समस्या आपके साथ होगा तो स्किन रिलेटेड डिजीज जो बहुत अधिक होने लगेगा। तो इसमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब कभी भी आप कहीं जाएं और वहां से वापस आने के पश्चात घर में किसी को बहुत अधिक चर्म संबंधित समस्या हो रही है और कोई विशेष वैसा कारण नहीं प्राप्त हो रहा है तो पितरों से संबंधित उपाय करना चाहिए। इसमें अब उपाय शुद्धता के लिए क्या है, दोषों के अनुसार तो अलग अलग उपाय हैं, लेकिन एक सामान्य सा उपाय यह है कि आप एक तांबे के लोटे में, जो घर के लड़के हों वो तांबे के लोटे में जल भर के, शुद्ध जल भर के, उसमें थोड़ा सा गोमूत्र और गंगा जल डाल के भगवान श्री नारायण के द्वारा जो श्रीमद् भगवत गीता बोला गया है उसका एकादश अध्याय यानी ग्यारहवां अध्याय जो है उसका ग्यारह बार पाठ करें। एक ही दिन करना है, किसी भी रविवार के दिन।
आप चाहे कृष्ण पक्ष में कीजिए, शुक्ल पक्ष में कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, रविवार के दिन कीजिए। अथवा अमावस्या तिथि को अगर आप करना चाहें तो अमावस्या तिथि को भी करें। यह कार्य आपको दोपहर में करना है, लगभग सुबह के दस बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे के बीच में कीजिए। आप पाठ पहले से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सात आठ बजे से आप पाठ शुरू कर दीजिए और आप पाठ कम से कम ग्यारह बार कीजिए। एक ग्यारहवें अध्याय का ग्यारह बार पाठ करके अपने हाथ में, दोनों हाथ में उस लोटा को लेकर के करेंगे, ऐसे कि वह जल अभिमंत्रित हो जाए। फूंकना नहीं है, जूठा नहीं करना है। और जल जब वह लोटा जो है, वह पात्र जो है जल के साथ जब अभिमंत्रित हो जाए, तब उसे ले जा करके सूर्य के सम्मुख एक तुलसी जी का पौधा रखिए और तुलसी जी को यह बोल करके, सूर्य नारायण को यह बोल करके कि मेरे पितरों को जिस प्रकार से भी अशुद्धि प्राप्त हुई है, जाने अनजाने में जिस भी कारण से उन्हें अशुद्धि लग गई है, उससे वह मुक्त होकर के पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाएं और हमारा, मेरे पूरे परिवार का कल्याण करें। इस हेतु मैं इस शुद्ध पवित्र और मंत्रात्मक जल से भगवती तुलसी में तुलसी का अभिषेक करता हूँ और अपने सभी पितरों से निवेदन करता हूँ कि वह अंश रूप से जैसे जैसे मैं अभिषेक करता जाऊँ, इस तुलसी जी में उपस्थित होकर के अपने अपने भाग को ग्रहण करें और शुद्ध हो जाएं। देखिए, तुलसी जी के जो तीन हिस्से हैं, जड़, तना और शीर्ष का भाग, तीनों में अलग अलग प्रकार के पितरों का वास माना गया है। जो ऊत होंगे अलग जगह रहेंगे, जो पितृ होंगे अलग जगह रहेंगे, जो जुझार होंगे अलग जगह रहेंगे। तो जब आप इस अभिमंत्रित जल से तुलसी जी का अभिषेक करेंगे तो सूर्य नारायण, भगवान नारायण और भगवती तुलसी की कृपा से आपके पितृ पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाएंगे। एक दिवसीय प्रयोग है, लेकिन यह आप जानबूझ करके कोई अगर गलती किए हैं तो यह प्रभावी उतना नहीं होगा। अनजाने में कोई दोष लगा हो तो आप यह प्रयोग कीजिएगा तो इससे पितृ जो है शुद्ध हो जाते हैं। तो आशा करते हैं कि आज के विषय से आप सभी को लाभ प्राप्त होगा और अगर इस प्रकार का कोई दोष है तो उससे भी आपको मुक्ति होगी। आपके अभी भी कोई प्रश्न बच गए हैं तो आप कमेंट करें या हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ के वहाँ आप हमसे बात कर सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।